हे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ सब लोग खुश होंगे, अच्छे होंगे और सबकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में लास्ट जो वीडियो था उसके कुछ प्रश्न को पूरा करेंगे। जैसे मैंने बताया था कि एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए दोनों के लिए आप कैसे पढ़ना है, आपको जो इतिहास भूगोल है उसको उतना वरीयता नहीं देनी है, परंतु जो एनटीपीसी का सिलेबस है उसमें 40 नंबर का जनरल अवेयरनेस बताया गया है, जिसके अंदर आपको साइंस भी पढ़ना पड़ेगा, करंट अफेयर भी पढ़ना पड़ेगा और आपका जो इतिहास भूगोल पॉलिटिकल साइंस है वो भी पढ़ना पड़ेगा। तो कई लोग ये पूछ रहे थे कि भाई आपने ग्रुप डी के लिए तो चलो बता दिया कि उसमें साइंस अलग से 25 नंबर बोला है और उसके बाद जनरल अवेयरनेस उसने पच्चीस नंबर मतलब बताया है, और जो एनटीपीसी है वो अलग है, उसे एनटीपीसी में 40 नंबर का जनरल अवेयरनेस बोल रखा है। तो दोनों को कैसे कवर करेंगे? देखो यार, दोनों को या तो आप अलग-अलग पढ़ लो या आप एक साथ कवर करो। अब अलग-अलग पढ़ोगे ये इम्पॉसिबल है, क्योंकि इतिहास भूगोल पॉलिटिकल इसका जो जो चैप्टर है, जो सिलेबस है वो बहुत वाइल्ड है। अगर आप इसी को पढ़ते रहे तो छः महीने तो आपके ऐसे ही बीत जाएंगे। और जबकि इसकी जो संभावना है अक्टूबर तक रेलवे ने ऑफिशियली बताया है कि एग्ज़ाम होगा, तो उसको सही मान के चलना है। तो सही मान के चलना है तो जो एनटीपीसी इसमें स्पेशली एनटीपीसी में ग्रुप डी वालों को तो समझा ही दिया है कि आपको करना क्या है, आपको साइंस पे फोकस करना है जो कि तीस नंबर की आ रही है ग्रुप डी में, और एनटीपीसी में नहीं पता कि साइंस कितने नंबर की आएगी। तो देखो यार, साइंस एनटीपीसी में कितने नंबर की भी आए, आप जो ग्रुप डी वाला साइंस पढ़ोगे वो एनटीपीसी में काम आ जाएगा, ठीक है। प्लस में आप इतिहास भूगोल जियोग्राफी जो है आप अपनी लूसेंट को कवर करिए। और जैसे मैंने ग्रुप डी में भी बताया था कि लास्ट ईयर का जो डाटा है, जितने भी question group D, RPF, SSC GD में हो चुके हैं, उनकी किताबें मार्केट में उपलब्ध हो चुकी है, आप उसको खरीदिए और उनके जो जीके के प्रश्न थे आप उस पर कमांड बनाइए। उसके अलावा आप अपनी लूसेंट को पढ़िए, एमसीक्यू फॉर्मेट में जो लूसेंट की बुक आती है उसको भी पढ़िए, क्योंकि उससे आप ज़्यादा क्वेश्चन कवर करेंगे। अगर आप थ्योरी पे कमांड बनाते हैं इतिहास भूगोल जियोग्राफी में, पॉलिटिकल साइंस में, तो आप कहीं ना कहीं फंस जाएंगे, आपका टाइम बहुत जल्दी ख़त्म होगा। तो अब बात रहती है दोनों में चीज़ें सेम हैं, एक तो ग्रुप डी में मैथ, एनटीपीसी में भी मैथ, ग्रुप डी में साइंस, एनटीपीसी एनटीपीसी में भी साइंस, ग्रुप डी में करंट अफेयर, एनटीपीसी में भी करंट अफेयर। तो दोनों में बहुत सारी चीज़ें क्या बिल्कुल ही समान हैं। अब जिनको अलग-अलग करके देखना है वो अलग-अलग करके देख सकते हैं, उनका कुछ नहीं हो सकता। जो लोग इन दोनों चीज़ों को एक साथ देखोगे तो वो लोग सिलेबस बहुत अच्छे से कवर कर सकते हैं। तो मैं इस वीडियो में यही बताऊंगा कि आप अलग-अलग मत भागिए। रही बात यूट्यूब चैनल की, बुक्स की, तो मैंने आपको पहले बताया था, इस वीडियो में भी मैं अच्छे से बताता हूँ कि बुक्स आप सबसे पहले लूसेंट की खरीदिए, एमसीक्यू फॉर्मेट वाली। उसके बाद आप आपको जो भी बुक अच्छी लगे मार्केट से, देखो कोई भी बुक से सिलेक्शन नहीं होता। जितने भी बच्चे सेलेक्ट होते हैं आप उनसे पूछोगे तो सबका जो कमांड होता है, एक तो लूसेंट सबकी फेवरेट होती है, सब बताएंगे लूसेंट। उसके अलावा एक अलग बुक होती है जो सबकी अलग-अलग होती है। कोई यूनिक बताएगा, कोई स्पार्क बताएगा, कोई कुछ बताएगा, क्योंकि एक बुक पढ़ने से काम नहीं होगा, अलग-अलग बुक पढ़नी पड़ेगी और कई सारी पढ़नी पड़ेगी, अलग-अलग बुक और कई सारी। उसके बाद जीके यहाँ से कवर करना है आपको। पर मंथ की जो मैगज़ीन आती है करंट अफेयर डॉट कॉम की, वो आप खरीदिए, जिससे कि आपका पर मंथ का करंट अफेयर कंप्लीट होता जाएगा। और डेली में नेक्स्ट एग्जाम का आपको वीडियो देखना है जो वो करंट अफेयर का है। प्लस में जो पास्ट का जो, जो बीता हुआ करंट अफेयर है वो एग्जामपुर के द्वारा आप देखोगे उसमें मास्टर करंट अफेयर की क्लास चल रही है, वहाँ से कंप्लीट हो रहा है, तो आप उसको भी पकड़ लीजिए, जहाँ से आपका करंट अफेयर पूरा हो जाएगा। उसके बाद मैथ, मैथ में सबका एक अपना नज़रिया होता है, सबके अपने अपने अलग टीचर होते हैं। मैं फोकस करूँगा कि आप ऑफलाइन कोचिंग जल्दी से जल्दी पकड़िए, अगर आपको लगता है आप मेहनत करना चाहते हैं। अगर ऑफलाइन कोचिंग अवेलेबल नहीं है तो आप फिर यूट्यूब पे राहुल सर या फिर वाईफाई में आपका साहिल सर हैं या फिर एग्ज़ामपुर में आपके अभिनंदन सर हैं, बहुत सारे लोग हैं। सक्सेस की 98 भी बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं इस वक्त। तो आप कहीं से भी देखिए, क्लास कंप्लीट कीजिए और एक टीचर का एक फॉर्मेट पकड़िए। अलग-अलग टीचर पे भागेंगे कि परसेंटेज इस टीचर से हमने पढ़ लिया, रेशियो इस टीचर से पढ़ लिया, तो कवर नहीं होगा। किसी एक टीचर को पकड़िए, नोटबुक बनाइए, तो मैथ वहाँ से कवर हो जाएगा। साइंस की बात रही, देखो साइंस में मैंने एक ही चैनल को पकड़ा है, वो है एग्जामपुर, जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री विवेक सर ने करा रखा है, बायोलॉजी मैडम कराती है। वहाँ से आप साइंस को पकड़िए, तीन नोटबुक बनाइए, वहाँ से आपका साइंस पूरा हो जाएगा। अब बचती है बात आपकी रीजनिंग की, तो रीजनिंग में भी देखो बहुत सारे टीचर अलग-अलग चैनल पे पढ़ा रहे हैं, किसी एक टीचर को पकड़ो और ये मत देखो कि वो रीजनिंग किस चीज़ के लिए करा रहे हैं। जैसे कि यूपी पुलिस फायरमैन की रीजनिंग है, यूपी लेखपाल की रीजनिंग है, एनटीपीसी की रीजनिंग है। कोई भी रीजनिंग का जो क्लास चल रहा होगा चैप्टर वाइज, उसको पकड़िए और उस पर क्लास वन से लेकर जो अभी वर्तमान में क्लास चल रही होगी उसको बनाने की कोशिश कीजिए, और जो लास्ट ईयर का डाटा है वहाँ से रीजनिंग के क्वेश्चन पे प्रैक्टिस लगाइए, जहाँ से आपका रीजनिंग भी कंप्लीट हो जाएगा। अब बचती है कि जो इतिहास, भूगोल और क्या ये सब हैं, राजनीतिक विज्ञान, तो इस पे मैं वही बताऊंगा कि आप लूसेंट पढ़िए, M C Q, M C Q format वाला, साथ में जो लास्ट ईयर का आपको क्वेश्चन का डाटा मिलेगा बाहर मार्केट में बुक में, अलग-अलग बुक आ चुकी हैं, प्लेटफॉर्म की भी बुक हैं। अगर आपको बुक नहीं मिलती हैं तो आप पीडीएफ फॉर्मेट में कई सारे यूट्यूबर हैं जो इसको बेचते हैं। एक टॉप ट्रेंडिंग जीके है, वो लगभग तीस पैंतीस रुपये की पीडीएफ बना के बेचते हैं। अगर चाहता तो मैं भी आपको मतलब इस तरीके का कुछ काम कर सकता था, लेकिन मैं बेचना नहीं चाहता। अगर आपको वहाँ से नहीं मिल पाती है तो आप बताइएगा, मैं कोशिश करके पीडीएफ फॉर्मेट बना के आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट मैं बता दूंगा कि कहाँ से कैसे डाउनलोड करना है, या मैं ही आपको लिंक बना के दे दूंगा, आप डाउनलोड कर लेना।
अब मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं, अगर इसके बाद भी अगर कोई क्वेश्चन बच रहा होगा तो आप कमेंट में बता देना, नेक्स्ट वीडियो में उसको कवर करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही था। स्पेशली जो एनटीपीसी और ग्रुप डी में बीच में फंसे थे कि दोनों का सिलेबस अलग-अलग है, उसी के लिए था कि दोनों का सिलेबस बिल्कुल अलग नहीं है, आपको एक मान के पढ़ना है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। क्वेश्चन ज़रूर करना कमेंट में।